Good morning students. अब तक हमने क्वेश्चन नंबर थ्री तक कंप्लीट कर लिया है from exercise four D chapter factorisation for class ninth. ठीक है, अब हम क्वेश्चन नंबर फोर से देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आइए पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्या दिया है? X cube plus one twenty five y to the power of three plus two x plus ten y, ठीक है ना। X to the power of four plus one twenty five y to the power of three plus two x plus ten y, ये दिया हुआ है, ठीक है ना। सॉरी स्टूडेंट, ये पावर थ्री है, ठीक है ना। चलिए ये है, देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स का होल क्यूब फाइव वाई का होल क्यूब प्लस, इन दोनों में क्या कॉमन है, टू कॉमन है, साथ में एक्स प्लस फाइव वाई, ठीक है। इसमें a cube plus b cube का एक्सपेंशन यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए a plus b a square minus a b plus b square, ठीक है, ये वाई हो जाएगा, <clears throat> साथ में वाई भी आएगा, ए इंटू बी यानी five x into y five x y, ठीक है ना, plus b square twenty five y square plus two into x plus five y. Clear है इस स्टूडेंट, ठीक है। देखिए इसमें जो हमने एक्सपेंशन यूज़ किया है वो यूज़ किया है a cube plus b cube, तो ये मेरा होता है a plus b a square minus a b plus b square, ठीक है ना। वही चीज़ हमने यहाँ पे यूज़ किया है। तो ये क्या हो गया finally, x plus five y x square minus five x y plus twenty five y square, ठीक है ना, plus two x plus five y. अब इस टर्म में, इस टर्म में देखिए x plus five y common है, बाहर निकाल लीजिए x plus five y, bracket के अंदर क्या बच गया, x square minus five x y plus twenty five y square plus two. Clear है स्टूडेंट? तो ये मेरा इसमें फाइनल आंसर मेरा आ चुका है, ठीक है ना। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ।
देखिए मुझे क्वेश्चन क्या है, x की power of three minus two hundred and sixteen y to the power of three minus three x plus eighteen y, ठीक है ना। चलिए इसको लिख सकते हैं, ये इसको लिख सकते हैं सिक्स वाई का होल क्यूब। यहाँ से देखिए कॉमन निकाल लीजिए थ्री, क्या बच गया एक्स माइनस सिक्स वाई। इन दोनों में कॉमन, पहले इसको एक्सपेंड कर लें। देखिए A cube minus B cube क्या होता है, देखिए A minus B A square plus A B plus B square, ठीक है स्टूडेंट, ये होता है। आइए करते हैं। देखिए A cube minus B cube, A minus B, x minus six y minus, just minute student, ठीक है ना। फिर देखिए क्या है, ए स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर प्लस ए बी यानी x into six y plus B square यानी सिक्स वाई का whole square minus three into x minus six y. Clear है स्टूडेंट, इतना आ गया है, ठीक है ना। आइए अब देखिए क्या है, ये क्या लिखा हुआ है, एक्स माइनस सिक्स वाई, तो लिख दिया एक्स माइनस सिक्स वाई। ये क्या है, X square plus six x y, six का स्क्वायर थर्टी सिक्स और ये वाई स्क्वायर ऐसे हो गया है, minus three x minus six y. अब इस टर्म में और इस टर्म में मेरा x minus six y common है, ये टर्म अलग हो गया, ये प्रोडक्ट में है, अब बीच में साइन हो गया तो ये टर्म सेपरेट हो गया। तो यहाँ पे भी एक्स माइनस सिक्स वाई है, यहाँ पर भी है, बाहर निकाल लें एक्स माइनस सिक्स वाई, ठीक है ना। जब ये बाहर आ गया तो क्या बचा, X square plus six x y plus thirty six y square, ये बाहर निकल गया, क्या बच गया, माइनस थ्री। क्लियर। तो ये मेरा फाइनल आंसर आ गया स्टूडेंट, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। क्लियर है, आइए देखिए next problem, x to the power of three minus eight y to the power of three y, ठीक है ना, minus six x plus twelve y.
इसको लिख सकते हैं एक्स की power of three minus two y to the power of three, इसमें सिक्स माइनस कॉमन है, x minus two y. A cube minus b cube, ठीक है स्टूडेंट, फार्मूला देखिए, a cube minus b cube का फार्मूला क्या होता है, देखिए ध्यान से, a cube minus b cube, a minus b, a square plus a b plus b square, यही होता है स्टूडेंट। इसे हमें यूज़ करना है, ठीक है ना। देखिए a cube minus b cube क्या हो जाएगा, एक्स माइनस टू आई, फिर क्या होगा ए स्क्वायर यानी x square plus a b plus क्या हो जाएगा स्टूडेंट ए बी यानी x into two y plus b square यानी टू आई का होल स्क्वायर माइनस सिक्स और ये एक्स माइनस टू वाई। क्या हो गया एक्स माइनस टू वाई और ये x minus two y common निकाल लीजिए, क्या बच गया देखिए x square plus two x y plus two का स्क्वायर फोर और ये वाई स्क्वायर ऐसे हो गया, ठीक है ना, और ये माइनस सिक्स, क्योंकि ये तो कॉमन निकल गया तो ये बच गया तो ये हमने लिख दिया, ठीक है ना स्टूडेंट। ये मेरा फाइनल आंसर है स्टूडेंट, ठीक है। तो हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स तक, थर्ड पार्ट का सिक्स तक कंप्लीट कर लिया है। इससे आगे के क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Till then all the students, thank you and have a nice time.